Hi, welcome to my YouTube channel knowledge with Raghib. तो देखिए, हम लोग Polity राज राज्यव्यवस्था कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑलरेडी हम आपको करवा चुके हैं। देखिए यहाँ तक, जो कि आप पहला वीडियो देख सकते हैं, डाला हुआ होगा, ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। अब यहाँ से बचा हुआ सवाल हम लोग देख लेते हैं, मौलिक अधिकार और, ठीक है, यहाँ से देखिए फंडामेंटल ड्यूटी, ठीक है, क्या कर्तव्य है। तो यहाँ से अब हम लोग सवाल करेंगे। इससे पहले आपको वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। यहाँ से देखिए आप, पाँच साढ़े पाँच सौ सवाल होगा आपका। तो यहाँ देखिए, स्वतंत्र जब हुए तो स्वतंत्रता, स्वतंत्र के अधिकारों से सबसे प्रमुख अधिकार है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है, तो स्वतंत्रता के अधिकारों में सबसे कौन सा जो है वो सबसे प्रमुख अधिकार है, तो जीवन और व्यक्तिगत जो स्वतंत्रता होती है उसका जो अधिकार है यही सबसे प्रमुख अधिकार है, समझे। उसके बाद देखिए 236 नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ। तो भारत के किस प्रधानमंत्री के जो निगरानी में क्या हुआ, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था, तो उस समय कौन थे, इंदिरा गांधी जी थे। फिर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है पूछ रहा है, तो मत देने का अधिकार मौलिक अधिकार क्या है, ये नहीं है। उसके बाद बोलता है भारत के संविधान का कौन सा भाग जो है वो मौलिक कर्तव्यों को दर्शाता है, तो मौलिक कर्तव्य को कौन सा दर्शाता है बताइए, फंडामेंटल ड्यूटी को। तो ये कोई और नहीं है आपका, कौन सा है, पार्ट फोर्थ का ए जो है ये मौलिक कर्तव्य को दर्शाता है। उसके बाद यहाँ देखिए आप, संविधान जो है उस वो उस वर्ष से कम आयु के बच्चे को कारखाने और खदानों जैसी खतरनाक नौक जो नौकरियों में नियोजित करने से मना करता है, बताइए तो कितना वर्ष, तो चौदह वर्ष, ठीक है। आप देख सकते हैं आर्टिकल ट्वेंटी फोर भी बोलता था ये, ठीक है, फैक्ट्री वाला था ना। सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा को त्याग त्यागना भारतीय संविधान में क्या है ये बताइए, ये कुछ और नहीं मौलिक कर्तव्य है। उसके बाद देखिए धर्म की स्वतंत्रता जो है उसका अधिकार भारत के संविधान के किन अनुच्छेदों में अनुच्छेदों में निहित है जी, किस अनुच्छेद में बताया गया है, तो आपके आर्टिकल 25 से लेके जो 28 है वहाँ बताया गया है, समझ में आया। उसके बाद आप देखिए भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं, तो कितने मौलिक कर्तव्य हैं बताइए, इलेवन है ना, टोटल ग्यारह है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस जो है वो कितने प्रकार की स्वतंत्रता का प्रदान करता है, तो छः प्रकार की करता है, एक हट गया था ना, सतमा जो था हट गया था प्रॉपर्टी वाला, समझे। फिर देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद थर्टी में किन अल्पसंख्याओं का उल्लेख है, तो भाषीय और जो धार्मिक है इसका जो है आपको उल्लेख देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ देखिए दो सौ पैंतालीस में बोलता है कि अदालत जो है, अदालतों के किस विशेष आदेश का अर्थ है गिरफ्तार व्यक्ति को अदालत के समक्ष पेश किया जाना चाहिए। हम्म, तो बंदी जो प्रति प्रत्यक्षीकरण जो है आपका ये आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से किसका उल्लेख भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य के रूप में नहीं किया गया है। तो मौलिक कर्तव्य में किसके नहीं किया गया है? बड़ों का सम्मान करना, सदर्भ को बढ़ावा देना, सार्वजनिक संपत्ति का सुरक्षा, देश की रक्षा करना। तो ये सी और डी तो एकदम बिल्कुल है। बड़ों का सम्मान करना, तो ये, ये जो है ए इसका आंसर हो जाएगा, ये उल्लेख नहीं है। समझ में आया? ट्वेंटी, ट्वेंटी, दो सौ सैंतालीस देखिए, समानता का अधिकार जो है उसके अंतर्गत कितने अधिकारों का उल्लेख है? तो बताइए कितने हैं? पाँच है। समझ में आया? संविधान जो है चौवालीसवां जो संशोधन हुआ, अमेंडमेंट हुआ उस, उन्नीस सौ अठहत्तर में, उसके द्वारा किस मौलिक अधिकार को हटा दिया गया था? तो कौ-, कौन से मौलिक अधिकार था जी? संपत्ति का अधिकार था ना। उसके बाद आप यहाँ देखिए भारत के संविधान के अनुच्छेद जो था इक्यावन का ए, ठीक है ना, तो उसके अनुसार यह प्रत्येक भारतीय जो नागरिक है उसका कर्तव्य होगा कि वह क्या करेगा बताइए? तो वो संविधान जो है उसका पालन करे और उसके आ, जो आदर्शों हैं और जो संस्थानों का उनका सम्मान करें, समझे? अब यहाँ देखिए जो निम्न में से किस अनुच्छेद में शामिल मौलिक कर्तव्यों अनुच्छेद जो है इक्कीस का ए जो है उसके समान है, तो बताइए कौन सा है? तो आपका आर्टिकल 51 ए का के जो है उसमें आपको मिलेगा, ठीक है, समझ में आया, जो आर्टिकल 21 ए के समान है, ठीक है। तो मतलब 21 के ए में क्या बताया गया था जी? 6 से 14 साल का उम्र का एजुकेशन का बात किया गया था ना, अभिभावक को क्या होता था, जो पेरेंट्स थे उनको मतलब दिलवाना था, वही था। तो उसी के समान आपको यहाँ आर्टिकल 51 ए के के में भी देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार देश में आपातकाल घोषित कर होने पर भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं? तो कौन से आर्टिकल निलंबित नहीं होता है, ठीक है ना, आर्टिकल 20 21 नहीं होता है, आपका इमरजेंसी लग जाएगा ना, फिर भी ये निलंबित मतलब ये नहीं हटता है। फिर है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है, ठीक है, उसकी अवधारणा को समाप्त करता है और किसी भी रूप में कि इसके अभ्यास को प्रतिबंधित करता है, ये नहीं आप कर सकते हैं, ये आर्टिकल 17 से है, ठीक है, अनटचेबिलिटी नहीं, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए निम्नलिखित में से किस मौलिक कर्त-, कर्तव्य जो है प्रावधान में यह निर्धारित किया गया है कि सभी भारतीय को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज और भारतीय राष्ट्रगान के प्रति सम्मान दिखाना चाहिए, तो ये किसमें है? 51 का ए के ए में आपको ये चीज़ देखने को मिलता है। उसके बाद आप यहाँ देखिए कि यहाँ बोलता है कि भारत में धर्म के अधिकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, पूछ रहा था, तो कौन सा सही नहीं है? जबरन अगर आप चेंज करवाते हैं, ठीक है ना, धर्म धर्मांतरण की स्वतंत्रता जो है यही जबरन करिएगा तो ये मतलब गलत है, समझ में आया? तो ये आपको नहीं है, नहीं करना है, नहीं देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से किसमें मानव अधिकारों का सर्वभौम सर्वभौमिक घोषणा जो है उसके अनुच्छेद 29 का वन में से समानता है, जिसमें कहा गया है कि समुदाय के प्रति प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है जिसमें अकेले उसके व्यक्तित्व का स्वतंत्रता, स्वतंत्र जो है, स्वतंत्र और पूर्ण विकास संभव है। तो ये जो है आपका फंडामेंटल ड्यूटी यानी आपका मौलिक कर्तव्य में ही देखने को मिलेगा। फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो क्या है, नागरिकों पर लागू होता है ना जी, समझ में आया, नागरिक पर लागू होता है। भारत में न्यायिका प्रणाली जो है काफ़ी हद तक क्या है, स्वायत्ता स्वायत्त है। न, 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 जो न्यायपालिका को भारतीय संविधान में दिए गए मूल अधिकारों की रक्षा के लिए अनुच्छेद जो आपका बत्तीस है और कौन सा जो है हमको आर्टिकल जो है जैसे आर्टिकल थर्टीन जो है उसके तहत अपनी शक्तियों का उपयोग करना चाहिए, समझे। तो ये आर्टिकल थर्टीन है, समझे, इसी के थ्रू वो करता है अपना शक्ति का उपयोग। फिर मौलिक कर्तव्य जो है उसका जो आपको देखने को मिलेगा तो नैतिक, सामाजिक और आर्थिक महत्व है, समझ में आया। तो यहाँ पे आपका नैतिक हो जाएगा। फिर मौलिक अधिकार जो है देश के वो क्या है बताइए, तो वो देश के संविधान द्वारा संरक्षित और गारंटीकृत है, समझे। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार है, समझ में आ रहा है, फंडामेंटल राइट बोल रहा है, तो आपके संविधान के थ्रू ही है ना। उसके बाद आप यहाँ देखिए 260 आ जाते हैं। जब संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में समाप्त कर दिया गया था तब प्रधानमंत्री कौन थे, तो उस वक्त प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई देखने को मिलेंगे। संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है किसी भी जाति के उम्मीदवार को सार्वजनिक रोजगार के किसी भी अवसर के लिए आवेदन करने का अधिकार देता है, तो ये कौन सा देता है, आपके आर्टिकल 16 का दूसरा जो है वही देता है। उसके बाद यहाँ पे आपका बोलता है, देखिए जस्ट वेट मिनट, यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में सही नहीं है पूछ रहा है, तो ये ये प्रकृति में न्याय संगत है, तो नहीं, ये सही नहीं है, बिल्कुल तो सही बात है। उसके बाद देखिए यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मौलिक अधिकारों के उल्लंघन का निवारण निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत किया जा सकता है, तो ये आपका आर्टिकल 32 के के थ्रू किया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। फिर बोलता है कि जो आपका जिसकी आयु 10 वर्ष है, ठीक है, तो एक कारखाने में कार्यरत है, ठीक है, तो वो जो, तो बताइए कि निम्नलिखित में से किस अधिकार का उल्लंघन किया जा रहा है, तो देखिए शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है इसका जो है उल्लंघन हो रहा है, ठीक है। आप पढ़े थे ना जी कि चौदह वर्ष से कम आयु का नहीं होना चाहिए, समझ में आया। अब देखिए उपाधियों जो उपाधि उपाधियों का उन्मूलन किसके अंतर्गत आता है बताइए, तो ये समता के अधिकार के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार जो है मानव तस्करी बेगार, बेगार और अन्य प्रकार के जबरन श्रम के प्रतिबंधित करने से संबंधित है, तो ये शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये आपका आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ देख सकते हैं भारतीय संविधान का इनमें से कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध जो है अधिकार प्रदान करता है, तो ये आपका आर्टिकल जो है ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्या संख्या जो है उसके हितों का सुरक्षा से संबंधित है, तो देखिए अल्पसंख्यक के हितों से सुरक्षा से संबंधित कौन सा है, तो जो ये शैक्षिक और संस्कृति जो का जो अधिकार है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपका आर्टिकल ट्वेंटी नाइन्थ में है ये। उसके बाद यहाँ देखिए कौन सा अनुच्छेद धर्म के सिर्फ, देखिए कहने का मतलब है कि ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ आर्टिकल 29 में, आपको 30 में भी मिलेगा, उससे जुड़ा हुआ बात है। कौन सा अनुच्छेद धर्म के मामलों में अपने मामलों, धर्म के मामलों में अपने मामलों का प्रबंधन करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है, ठीक है ना। तो ये आपका आर्टिकल 26 ही है, समझे। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भेदभाव निषेध से संबंधित है, ठीक है, तो ये समानता का अधिकार है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए यदि भारतीय जो भारत के एक नागरिक को मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है, ठीक है, मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है, तो उसके पास क्या होता है, या तो सीधे सर्वोच्च न्यायालय जाएगा या फिर क्या जाएगा, उच्च न्यायालय जाने का विकल्प होता है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, यही दो होता है। फिर देखिए बयालीसवां संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया गया है, तो बयालीसवां संशोधन जो हुआ था, बयालीसवां अमेंडमेंट, तो उसके थ्रू किसको डाला गया था बताइए आप। तो मौलिक अधिकार, तो ये तो पहले से आया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति, नीति और मौलिक कर्तव्य, तो ये आपका क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ देखिए भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार बताता है, तो ये तो आपका आर्टिकल नाइनटीन हो जाएगा। फिर भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार किससे लिया गया है, तो आप जानते हैं बिल्कुल सही बात है, इसमें आर्टिकल 19 से 22 तक जो है क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान में हाँ आर्टिकल जो है आपका यहाँ पे 19 से 22 तक आपको स्वतंत्रता का अधिकार देखने को मिलेगा। उसके बाद दो सौ चौहत्तर के बाद आप 275 में आ सकते हैं। मौलिक अधिकारों को सुरक्षा, थोड़ा फास्ट करते हैं आप। सुरक्षा के लिए भारत भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कितने प्रकार के रिट जारी किया जाता है, तो टोटल रिट पाँच होता है, यही जारी किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, तो कौन सा नहीं है जी, चुनाव के दौरान मतदान करना ये नहीं है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे दो सौ छिहत्तर तो ऊपर नीचे होगा ना, I think दो सौ छिहत्तर हो चुका है आपका। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची में से कब हटाया गया था, तो आपका कब का था, चौवालीस का था, यानी अठहत्तर में, सी आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद भारत में संघ का निर्माण करना क्या है एक, वो बताइए, मौलिक अधिकार ही है कि बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार जो है अधिनियम जो 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का मौलिक अधिकार देता है, इसे किस वर्ष सम्मिलित किया गया था, तो बयालीस में यानी छिहत्तर में किया गया था। नहीं देखिए यहाँ पे बात बहुत अच्छा बोल रहा है कि इम्प्लीमेंटेशन का बात कर रहा है। देखिए इस इसे किस वर्ष सहमति मिली थी, सहमति बोल रहा है, ठीक है ना, सहमति मिली थी 2009 में, समझे। अब यहाँ देखिए जो कि देखिए यहाँ पे मिला अधिनियम जो है 2009 से, और 1 अप्रैल 2010 से क्या हो गया, ये लागू हो गया, सहमति मिल गया। उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन का बात करेगा ना, तब यहाँ पे सहमति मतलब क्या, उसको हामी भरा दिया गया कि हाँ ठीक है ओके चलो, लेकिन 1 अप्रैल 2010 से ये लागू होता है। शोषण के विरुद्ध जो अधिकार जो है वो एक क्या अधिकार है, वो तो एक मौलिक अधिकार है। फिर देखिए समिति की रिपोर्ट, निम्नलिखित में से किस आयोग ने सिफारिश की थी कि राज्यपाल की नियुक्ति जो है वो निष्पक्ष होनी चाहिए, तो ये जो है सरकारिया आयोग जो है सरकारिया कमेटी के थ्रू आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ आप देख सकते हैं कि बोलता है कि क्या बोल रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे बोलता है कि कौन किसकी अध्यक्षता में गठित संविधान समीक्षा आयोग के मौलिक कर्तव्यों का सफलता कार्यान्वयन, ठीक है ना, के लिए सरकार द्वारा की जाने वाली कुछ पहलों की सिफारिश की। तो ये जो और कुछ नहीं था, ये आपका ये वेंकटचलैया था, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं फिर आपको बोलता है भारत में सार्वजनिक उपक्रमों की समिति में, समिति में कितने सदस्य होते हैं, तो ये तो बिल्कुल सही बात है, बाईस सदस्य होते हैं। फिर लेखा लेख लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट कमेटी जो बोलते हैं उसके सदस्य कितने अवधि यानी वर्ष के लिए चुने जाते हैं, तो ये एक वर्ष के लिए चुने जाते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति भारतीय जो क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बी सी में क्या करता है सुधारों के लिए, ठीक है ना, वो रखा गया है कि देखरेख के लिए दो हज़ार सत्रह में भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त प्रशासकों की समिति यानी सी ओ ए का हिस्सा नहीं था। तो ये देखिए ये महिमा वर्मा था, ठीक है ना, इसका आंसर महिमा वर्मा हो जाएगा। कुछ ही थोड़ा सा ये कैसा सवाल है बताइए, थोड़ा सा हट के सवाल था ये। किस आयोग के सरकारी से, सेवाओं के सभी स्तरों में ओबीसी उम्मीदवारों के लिए सत्ताईस परसेंट जो है आरक्षण की आरक्षण की सिफारिश की, तो ये कोई और नहीं मंडल आयोग किया था, मंडल कमीशन। उन्नीस सौ उनासी में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग जो है उसका नेतृत्व जो है किसके द्वारा किया गया था, तो कोई और नहीं बीपी मंडल था ये। उन्नीस सौ नब्बे में दिनेश गोस्वामी समिति का गठन निम्नलिखित पर निम्नलिखित पर सिफारिशों के लिए किया गया था, तो बताइए, तो चुनावी सुधार के लिए किया गया था इस चीज़ का। और निम्नलिखित में से कौन उस समिति का हिस्सा नहीं है जिसका निर्माण जो है केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य आयुक्त के नियुक्ति के संबंध में प्रधानमंत्री के सुझाव देने के लिए किया गया, ठीक है ना, तो ये आपका लोकसभा अध्यक्ष हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिए आप, यहाँ पे बोलता है कि सरकारिया आयोग का ने अपनी रिपोर्ट कब पेश की थी, ठीक है, तो ये अपना रिपोर्ट बताइए कब दिया था, तो आपका उन्नीस सौ अट्ठासी में ये अपना रिपोर्ट दिया था, समझे, उन्नीस सौ अट्ठासी में दिया था या तिरासी में दिया था, अट्ठासी में दिया था, ठीक है, अट्ठासी में ये अपना रिपोर्ट दिया। उसके बाद यहाँ पे बोलता है कि किसका अध्ययन एवं मूल्यांकन करने के लिए विजय केलकर जो समिति का गठन किया गया था, तो ये सार्वजनिक जो निजी भागीदारी मॉडल जो था इसी के लिए वो बनाया गया था। विशिष्ट आवश्यकताओं और प्रक्रियाओं के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्धारित दिशा निर्देश है, ठीक है ना, जिनका पालन पुलिस को किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार करने, हिरासत में लेने और पूछताछ करने के लिए करना पड़ता है। तो ये कुछ और नहीं, डी की डी के बासु जो है दिशा निर्देश के अकॉर्डिंगली आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए मली मलीमथ समिति जो है उसकी रिपोर्ट का संबंध किससे है, तो ये कोई और नहीं, आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार के लिए है। और यूनाइटेड किंगडम के संसद का सत, सात सदस्यीय समूह था जिसका गठन ब्रिटिश भारत के लिए सब, सब मतलब संवैधानिक सुधारों को सु, सु, मतलब सुझाने के लिए किया गया था। तो ये आपको साइमन आयोग वाला जो था वही था। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं आप संसद शब्द जो है वो आपका राष्ट्रीय राष्ट्रीय जो विधायिका है उसको सं, मतलब संदर्भित करता है। और उसके बाद यहाँ देखिए कौन सा विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए मनोनीत किए जाने के लिए किए जाने की एक शर्त नहीं है, ठीक है ना, तो ये आपका सी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि लोकसभा में किसी भी कार्य के करने के लिए जो कोरम होता है ना, हेतु सदस्यों को न्यूनतम जो आवश्यक संख्या होनी चाहिए वन बाई टेन आपको बताए थे, तो कितना होना चाहिए, सदन के सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होना चाहिए, वन बाई टेन होना चाहिए। उसके बाद कोई ऐसा मामला जो भारत के तीनों संघीय संघीय सूचियों में उल्लिखित नहीं है, पर कानून बनाने की अवशिष्ट शक्ति फिर किसके पास चली जाती है वैसे केस में? तो केंद्र विधायिका के पास वैसे केस में चली जाती है। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा जो विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है, तो लोकसभा में केवल धन विधेयक पेश किया जा सकता है इसमें से। उसके बाद निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से कौन किसी किसी राज्य की सीमा को परिवर्तित कर सकता है या उन उसका जो है नाम बदल सकता है, तो ये कोई और नहीं, संसद कर सकता है ये। उसके बाद मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की संख्या राज्यों की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के कितने पर, मतलब आपको देखने को मिलेगा, तो पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होगी, समझ में आया। और भारत में कितने लोकसभा जो है निर्वाचन क्षेत्र में निर्वाचन क्षेत्र है, तो टोटल अभी कितना आपको देखने को मिलेगा, पाँच सौ तैंतालीस है, टोटल पाँच सौ पैंतालीस है, लेकिन अभी क्षेत्र में कितना है पाँच सौ तैंतालीस। यहाँ देखिए पाँच सौ तैंतालीस से पैंतालीस से पचास से पचपन है, बताइए कितना है, हम्म पाँच सौ बावन है ना टोटल जी, टोटल पाँच सौ बावन है, लेकिन अभी कितना आपको देखने को मिलेगा पाँच सौ तैंतालीस में, और वो दो सौ पचास था ना, बताइए राज्यसभा में कितना रहता है। यहाँ देखिए उसके बाद आपका संसदीय प्रणाली के तहत राष्ट्रीय स्तर पर सरकार कौन चलाता है, तो सरकार जो है प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद चलाता है। और संविधान द्वारा निम्नलिखित में से किनके लिए लोकसभा और विधानसभा में सीटों का आरक्षण का प्रावधान किया गया है, तो अनुसूचित जनजातियों के लिए किया गया है। फिर देखिए निम्नलिखित में से कौन से भारतीय संसदीय कार्य कार्यवाही से संबंधित एक प्रकार का प्रश्न मतलब आपका प्रश्न नहीं है, तो ये आपका दीर्घ सूचना प्रश्न वाला नहीं है। निम्नलिखित में से किस देश का लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है, तो लोकतंत्र का मंदिर बताइए किसको कहा जाता है, राजघाट को, अशोक स्तंभ को, सर्वोच्च न्यायालय, संसद, तो आपको बी हो जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है, संसद को कहा जाता है। जस्ट ए मिनट, क्या बोल दिया यहाँ पे, बोल रहा है देश के लोकतंत्र का मंदिर, हम्म देश के लोकतंत्र का मंदिर संसद है। उसके बाद यहाँ पे पूरा क्या होता है, न्याय मिलता है आपको, तो इसका डी आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए मंत्रिपरिषद जो है सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, तो ये तो आपका लोकसभा आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं आप उन्नीस सौ छिहत्तर जो है उसमें बयालीसवां संशोधन जो हुआ द्वारा जिस जैसा कि द्वारा कौन सा मतलब पेश किया गया था नागरिकों में मौलिक कर्तव्यों पर एक क्या हुआ अध्याय को संविधान में शामिल किया गया था, तो ये कोई और नहीं, स्वर्ण स्वर्ण जो सिंह समिति कमेटी जो थी, स्वर्ण सिंह कमेटी, उसके थ्रू। और यहाँ राज्य विधान वर्मा कमेटी भी था, देखिए ज़्यादा बोलेंगे तो लंबा हो जाएगा वीडियो। राज्य विधान परिषद के कितने सदस्य जो है, ठीक है ना, वो राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, तो आपको मालूम है छठवां भाग जो है वो राज राज्य विधान परिषद में कितने सदस्य जो राज्यपाल करते हैं, तो वो छठवां भाग वन बी सिक्स, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे बोल रहा है, जस्ट वेट मिनट, थोड़ा ज़्यादा ही लंबा हो गया ये, इसको कट करना पड़ेगा, और सेट वेट मिनट, ठीक है। अब यहाँ आइए, हम्म तो यहाँ देखिए तीन सौ दस नंबर क्वेश्चन देखिए आप, किसी सदन, ओह थोड़ा सा इसको कम करना पड़ेगा, ज़्यादा हो गया है, और थोड़ा कलर मेरे को चेंज करना पड़ जाएगा, समझ में आया।
ये कलर कर लेता हूँ और थोड़ा इसको पतला कर लेता हूँ, सही है। अब किसी सदन के मनोनीत जो सदस्य है उसको स, को सदन का सदस्य होने के लिए आयोग घोषित कर दिया जाएगा यदि वह अपने पद ग्रहण करने की तिथि से कितना आ, मतलब छः महीना होता है, नहीं तो आयोग हो जाओगे तुम नहीं रहोगे, ठीक है। तो छः मंथ होता है इसमें, छः मंथ। उसके बाद यहाँ देखिए भारत का सर्वोच्च विधायी विधायी जो निकाय है वो वो कौन है, तो संसद ही है। निम्नलिखित में से, अब यहाँ देखिए आप, निम्नलिखित में से कौन सा मानक साधन जो है जिसके द्वारा भारत में चुनाव कराए जाते हैं, तो आपका इलेक्ट्रॉनिक जो वोटिंग मशीन्स है वो देखा जाता था। और निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य, अभी क्या क्या चल रहा है, वी वी पैट फोर चल रहा है, बताइए, एम फोर, देखिए ठीक है समझ रहा हूँ आप। निम्नलिखित में से किस राज्य को, किस राज्य के राज्य को, ठीक है, किस राज्य के राज्य को विधानमंडल में दो सदन है, तो महाराष्ट्र जो है उसमें आपको देखने को मिलेगा ये। और छोटे जो राज्य हैं उसके कुछ अप, अपवादों के अतिरिक्त अतिरिक्त राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है, मतलब साठ से पाँच सौ होना चाहिए, ठीक है। भारत के संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के प्रत्येक विधानसभा जब तक कि जल्द जल्द ही भंग न हो जाए अपनी पहली बैठक के लिए नीत जो तिथि होती है ना वो जो है आपका पाँच साल तक जारी रहेगी, ठीक है। उसके बाद भारतीय संविधान के अनुसार भारत में राज्य विधानसभा का कार्यालय कितना होता है, तो आपको मालूम होगा पाँच साल होता है। अमित भारत में, ठीक है, अमित नहीं, भारत में लोकसभा, देखिए एक मिनट बेटे मिनट, लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता है, अच्छा ठीक है नाम ही है, अमित लड़ना चाहता है, निर्वाचन क्षेत्र की अधिकतम सीमा कितनी है जहाँ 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 से वह चुनाव लड़ सकता है, तो बताइए कितनी है, तो इसमें आपकी दो हो जाएगी, ठीक है, जहाँ से वह चुनाव लड़ सकता है तो दो रहता है ये। उसके बाद यहाँ देखिए भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है कुछ मामलों में दोनों सदनों का संयुक्त जो बैठक का उल्लेख करता है, तो यह है आर्टिकल 108। उसके बाद है राज्यसभा की अध्यक्षता जो है वो किसके द्वारा की जाती है, जबकि लोकसभा की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, तो राज्य जो सभा है उसमें कौन रहेंगे बताइए, तो राज्यसभा में आपके उपराष्ट्रपति रहते हैं, और जबकि लोकसभा में कौन रहते हैं, तो सभापति रहते हैं आपके, स्पीकर रहते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद आप यहाँ देखिए सत्र के दौरान संसद जो है किससे शुरू होती है, तो हमेशा किससे शुरू होती है, प्रश्नकाल से शुरू होगी आपको। और यहाँ देखिए भारतीय संविधान के अनुसार लोकसभा लोकसभा में केंद्र शासित जो प्रदेशों का जो रिप्रेजेंटेटिव करने के लिए जो होता है कितने से अधिक सदस्य नहीं होंगे, से अधिक सदस्य नहीं होंगे, तो इतना से अधिक सदस्य नहीं होना चाहिए, कितना से, तो बीस से, ठीक है। तो भारतीय संविधान के अनुसार लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों का, ठीक है ना, प्रतिनिधित्व करने के लिए बीस से अधिक सदस्य नहीं होंगे। भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं बताइए, तो अंग तीन है। उसके बाद किस सदस्य द्वारा सदन के समक्ष किसी मामले पर बहस को संक्षिप्त करने के लिए पेश किया गया एक प्रस्ताव है, तो वो क्या है, अविश्वास प्रस्ताव होता है, बोलते हैं, होता है वो। और भारतीय संविधान के अनुसार भारत में, ठीक है ना, भारत में राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कार्यालय कार्यालय जो होता है, कार्यकाल जो होता है एक्चुअली कितना होता है वो बताइए। तो वह छः छः वर्ष होता है, आपको मालूम होगा, और दो दो वर्ष पे हटते हैं ना जी। अब देखिए संविधान के भाग जो आपका क्या है सिक्स्थ है, उसमें अनुच्छेद राज्य विधानमंडल के घटकों से संबंधित है, तो ये एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह हो जाएगा आपका। राज्य में विधान परिषद को समाप्त करना या बनाने की शक्ति किसके पास होती है? तो संसद के पास होती है। और भारत में भारत की संसद जो होती है वो कितने सदनों में विभाजित है? तो दो सदनों में विभाजित है। और भारत में राष्ट्रपति द्वारा राज्यों को पर, जो परिषद राज राज्यों की परिषद के लिए कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य विधानमंडल में एक सदन है? तो आपको गुजरात में मिलेगा, बाकी में सब दोनों सदन है। और राज्य जो सभा है उसका सदस्य बना बनने के लिए व्यक्ति को भारत का नागरिक और कम से कम कितना उम्र होना चाहिए? तो इसके लिए आपको उम्र तीस वर्ष होना चाहिए। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन भारत में संसदीय सरकार की विशेषता नहीं है? तो नहीं है पूछ रहा है, तो निचले सदन को भंग नहीं किया जा सकता है, समझ में आया। उसके बाद देखिए अधिनियम बनाने के लिए भारत की संसद जो है कि दोनों सदनों में पारित होने वाले विधायी प्रस्ताव के प्रारूप को, को क्या कहा जाता है, समझे? तो उसको बिल कहा जाता है। और चुनाव के बाद राजनीतिक दलों द्वारा गठित गठबंधन जब कोई भी दल स्पष्ट बहुमत बनाने के लिए पर्याप्त सीटों प्राप्त सीटें प्राप्त जो है करने में सक्षम नहीं होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे गठबंधन कहा जाता है। और यहाँ देखिए आप, जस्ट मिनट, समझ में आ रहा है यहाँ। यहाँ देखिए आप, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद जो है उसमें धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो धन विधेयक की परिभाषा आपको किसमें मिलेगी? आर्टिकल 110 में। थोड़ा और फास्ट करते हैं ना, थोड़ा ज़्यादा टाइम जा रहा है। अब यहाँ देखिए संसद के सत्रावासन और एक नए सत्र में पुनः विधानसभा के बीच की अवधि को क्या कहा जाता है? तो उसको अवकाश कहा जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में संसद में दोनों संसद के दोनों सदनों के जो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो कोई और नहीं, राज्यसभा के उप उपसभापति करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जो संघ है उसको कार्यपालिका का हिस्सा नहीं है? तो आपके भारत का सर्वोच्च न्यायालय नहीं है। उसके बाद यहाँ देखिए आप, यहाँ बोलता है महाराष्ट्र राज्य में राज राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो आपके टोटल उन्नीस सीट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे एक मंत्री है जो क्या करता है, लगातार छः महीना तक अगर उसकी अवधि के लिए संसद को किसी भी सदन का सदस्य नहीं रहेगा, ठीक है ना, उस अवधि के समाप्ति पर मंत्री नहीं रहेगा, समझ में आया, इतना तक होना चाहिए, उसके अंदर आ जाना चाहिए। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित होने और क्या होता है कि जो राष्ट्रपति है उसके द्वारा सहमति जब मिल जाती है तो वही विधेयक संसद का एक अधिनियम बन जाता है, समझ में आया। फिर यहाँ पे बोलता है कि संसद में विपक्ष के नेताओं के वेतन और भत्ते संसद द्वारा वर्ष कितने वर्ष में, तो उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार पारित अधिनियम मतलब द्वारा शासित हुए थे। और लोकसभा का अध्यक्ष अपना इस्तीफा जो है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किसको सौंपा सौंप सकता है? तो आपके लोकसभा के अध्यक्ष जो उपाध्यक्ष है उसको सौंप सकता है अध्यक्ष, समझे, लोकसभा का अध्यक्ष। उसके बाद यहाँ देखिए लोकसभा में भारतीय भारत के संविधान के किस नियत के तहत चर्चा में सदन के समक्ष औपचारिक प्रस्ताव शामिल नहीं होते हैं? तो ये आपका जो है नियम जो है 193 आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ देखिए कि सतर सत्तरवीं जो लोकसभा में में संसद की महिला सदस्यों की कुल कितनी संख्या मतलब कितनी संख्या है, कुल कितनी संख्या मतलब कुल संख्या कितनी है तो बताना था वो आपको, तो 78 थी। और निम्नलिखित में से किस वर्ष में, अभी क्या हो गया 50% का शायद आया है ना जी बिल, कि 50% करना है, वुमेन एम्पावरमेंट का बात हुआ ना, संसद में भी था। निम्नलिखित में से किस किस वर्ष में पहली बार राज्यसभा का गठन किया गया था, तो आपको उन्नीस सौ बावन में देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा लोकसभा के अध्यक्ष को प्रोटोम प्रोटेम नियुक्त करता है, तो प्रोटेम को कौन करता है, राष्ट्रपति ही करता है। और निम्नलिखित में किस कौन जो है राज्यसभा का पदेन सभापति है, तो पदेन सभापति कौन है, भारत का उपराष्ट्रपति। और उसके बाद असम राज्य का राज्यसभा की कितनी सीटें आती हैं, असम राज्य को राज्य से राज्यसभा जो होती है उसकी कितनी सीटें उसमें आती है जी, तो उसमें सात सीटें आती हैं। और जो बोलता है इसमें कि जो जो देखिए यहाँ पे जो सभापति जो स्पीकर होता है ना, वही इस पद पर निर्वाचित किए जाने की तारीख जिस लोकसभा में उसका निर्वाचन किया गया हो से लेकर उसका भंग होने के बाद नई लोकसभा की जो प्रथम बैठक के ठीक पहले तक इस पर आसीन रहता है, तो वो कौन रहता है, वो सभापति स्पीकर ही रहता है। भारतीय संविधान जो होता है कि किस अनुच्छेद के अनुसार एक व्यक्ति जो संसद में एक सीट भरने के लिए चुने जाने जाने के योग्य नहीं होगा जब तक कि वह भारत के नागरिक ना हो, तो बताइए, तो ये आपको आर्टिकल 84 में देखने को मिलता है। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही है वो बताना है आपको, तो सही कथन बताइए। तो ये देखिए, कोर्ट मार्शल द्वारा दिए गई सज़ा या सज़ा के संबंध में माफ़ी देने की शक्ति राज्यपाल के पास नहीं है, तो बात सही है या नहीं है, ये यही कथन आपका सही हो जाएगा। फिर भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है, तो राज्यसभा लोकसभा देखिए राष्ट्रपति का बोल रहा है ना, तो राज्यसभा लोकसभा में नहीं, संसद के किसी भी सदन में, राज्यसभा नहीं। देखिए एक्चुअली जो ये होता है ना, राज्यसभा में तो नहीं होता, लोकसभा से ही आपको देखने को मिल जाता है ना। देखिए यहाँ पे क्या लिखता है, तो संसद के किसी भी सदन से कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअली लोकसभा से यह स्टार्ट हो जाता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि कंपलसरी हो राज्यसभा। तो भारत के इम्पीचमेंट नहीं, इम्पीचमेंट भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है, हाँ बिल्कुल सही, संसद के किसी भी सदन से आपका ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ देखिए, यहाँ पे बोल रहा है आपका कि <clears throat> कौन जो है राष्ट्रपति के आकस्मिक अवकाश के दौरान राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, राष्ट्रपति की मृत्यु के कारण उत्पन्न, देखिए ये जो है वो मर जाएंगे तो उपराष्ट्रपति फिर आ जाएगा यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन कौन जो है वाक्य सही है ये आपको बताना था। तो राज्यपाल जो राज्यपाल राज्य की विधानसभा को भंग कर सकता है, तो हाँ सही बात है। और निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है राज्यसभा के विषय से सही नहीं है पूछ रहा था, तो यह विधेयक ये जो है धन विधेयक में संशोधन कर सकता है, तो नहीं, ये गलत बात है, सही नहीं है ये। उसके बाद यहाँ देखिए, भारत में किस वर्ष दो सदनों वाली प्रथम निर्वाचित संसद जो है आ, आ, मतलब आया, एग्जिस्टेंस में आया, तो एग्जिस्टेंस में उन्नीस सौ बावन में आई थी। निम्नलिखित में से कौन सा राज्यों का जो है महाधिवक्ता की नियुक्ति नियुक्ति करता है? तो महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है राज्य का राज्यपाल करता है। उसके बाद यहाँ देखिए भारत के प्रमुख न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति है जो वो हो जाएगा। निम्न में से कौन दो बार देश के उपराष्ट्रपति बने हैं? तो ये आपका सर्वपल्ली राधाकृष्णन हो जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ देखिए 360 नंबर, प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था? तो आपका लोकसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ था। फिर अध्या अध्यादेश की घोषणा करने की शक्ति जो है निम्न में से किसके पास होती है? तो ये आप बताइए किसके पास होती है जी? तो राष्ट्रपति के पास होती है, ऑर्डिनेंस पास करता है ये। उसके बाद यहाँ देखिए संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर के अनुसार कराधान कराधान को प्रभावित करने वाले विधायकों के लिए किसकी पूर्व अनुशंसा जो है उसकी आवश्यकता होती है? तो ये राष्ट्रपति हैं हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए आप निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेता है? तो जो संसद के दोनों सदनों एवं राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो होते हैं, निर्वाचित सदस्य समझे, इन सब पे ध्यान देना है, वो होते हैं। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं कि लोकसभा में जो है, लोकसभा में जस्ट वेट मिनट, यहाँ देखिए लोकसभा में जो अविश्वास प्रस्ताव जो होता है वो पारित होने पर किस किसे इस्तीफा देना पड़ता है? तो मंत्री पूरा परिषद, मंत्री परिषद पूरा क्या हो जाता है, इस्तीफा दे देता है। उसके बाद यहाँ देखिए किसकी जो स्वीकृति प्राप्त होने के बाद ही संसद द्वारा पारित किए कोई अधिनियम कानून बनता है, तो वो कौन हो जाएंगे बताइए, आपका राष्ट्रपति जी हो जाते हैं। उसके बाद देखिए भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के निम्न में से कौन भाग नहीं लेता है? जब उनका चुनाव होता है तो कौन नहीं है? तो संसद के मनोनीत जो होते हैं, मनोनीत मनोनीत वाला नहीं लेते हैं सदस्य। और राष्ट्रपति के चुनाव के संबंधित सभी विवादों एवं शंकाओं की जांच करने एवं निर्णय लेने लेने की शक्ति जो होती है वो किनके पास होती है? तो सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय जो होती है, सुप्रीम कोर्ट, वही उन्हीं के पास होती है। लोकसभा में प्रश्नों का जो, ठीक है ना, उसका निर्णय कौन करता है कि कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है? तो ये आपका कौन होते हैं, स्पीकर होते हैं, वो डिसाइड करते हैं कौन सा प्रश्न हम लेंगे कौन सा नहीं लेंगे। संसद कार्यवाही में मतदान में उनकी प्राथमिकता जो है उसके अनुसार प्रतिदिन कितने मामले के शून्यकाल के दौरान उठाए जाने की अनुमति है? तो देखिए ये जो होता है टोटल बीस होता है। और मामलों जो व्यवस्था के प्रश्न नहीं है, ठीक है ना, व्यवस्था के प्रश्न नहीं है, को लोकसभा के नियम जो होता है वो तीन सौ सतहत्तर के तहत क्या होता है, विशेष उल्लेख के माध्यम से उठाया जा सकता है। समझ में आया? अब यहाँ देखिए निम्न में से किस संसदीय समिति का कोई भी सदस्य राज्यसभा से नहीं होता है? तो बताइए लोकलेखा समिति साहब, देखिए यहाँ निम्न में से किस संसदीय समिति का कोई भी सदस्य क्या बोल रहा है कि राज्यसभा से नहीं होता है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा प्रकाल प्रकलन समिति जो होता है उसमें वो हो जाता है। और भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची जो होती है उसके तहत लोक सेवा लोकसभा के किस भी किसी भी सदस्य के अयोग्यता से संबंधित किसी भी मुद्दे पर अंतिम निर्णय जो होता है वो स्पीकर जो होता है, जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं उन्हीं के द्वारा लिया जाता है। उसके बाद देखिए सर्वोच्च न्यायालय के पहले ऐसे न्यायाधीश का नाम बताइए जिसके विरुद्ध जो है स्वतंत्र भारत की संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था, तो वो कोई और नहीं रामा रामस्वामी जो थे, इसका आंसर जस्टिस यही हो जाएगा, जस्टिस रामास्वामी। उसके बाद देखिए भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के जो मरते हैं उसके मामले में जो है क्या होता है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य हो गए, सीजीआई आ जाते हैं, इंडिया का जो सीजीआई दोनों मर गए अगर प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट भी तो आ जाएंगे ये। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर के बीच आपका आपातकाल के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस वक्त इंदिरा गांधी जी थे। उसके बाद देखिए संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति जो होता है वो किनके पास होता है? तो राष्ट्रपति के पास निहित होता है। और निम्न में से किस लोकप्रिय कक्ष जो है, किसको लोकप्रिय कक्ष कहा गया? तो लोकसभा को ही कहा जाता है। और यहाँ देख सकते हैं आप लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र के अध्यक्षता कौन करता है? तो ज्वाइंट सिटिंग जो बोला जाता है उसका अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का स्पीकर करते हैं। उसके बाद देखिए नि, नि, जो नियम है, ठीक है ना, तो एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे वाला जो नियम है ना, उसमें लोकसभा में कार्य का आचरण एवं नियमों की कार्यवाही में संसद का समक्ष औपचारिक प्रस्ताव लाना शामिल नहीं है, इसलिए कोई मतदान नहीं होता है। समझ में आया? उसके बाद तीन सौ उनासी के बाद तीन सौ अस्सी देखिए संसद में जो है एक, एक विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका अंतिम निर्णय कौन मतलब लेगा जी? तो ये स्पीकर ही लेते हैं। और भारतीय संसद के संदर्भ में शून्यकाल जो है वो क्या है? तो प्रश्नकाल के तुरंत बाद का जो समय होता है वो शून्यकाल होता है। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद के आमतौर पर एक वर्ष में, ठीक है ना, राज्यसभा के कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तीन बुलाए जाते हैं। जनवरी जो है उन्नीस सौ पचास से लेकर नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन तक भारत के मुख्य न्यायाधीश जो है वो जो है आपके हरि हरिलाल जो है जेकी सुंदास जो थे कन, कनिया वही थे, वही रहे थे। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के चीज़ देखते हैं। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपति में से कौन जो है योजना आयोग के उपाध्यक्ष भी थे, ठीक है ना, तो ये कोई और नहीं प्रणब मुखर्जी थे। फिर भारत के उपराष्ट्रपति को जो है उसका अगर आप टाइम पीरियड देखिएगा तो ये पाँच हो जाएगा, पाँच, ये गलत हो गया, ये हो जाएगा सही, तो पाँच वर्षों के अवधि के लिए चुना जाता है, ठीक है। और भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो गलत है बोल रहा है, ठीक है ना, उपराष्ट्रपति के लिए। तो उपराष्ट्रपति के लिए ये जो आपका डी आंसर हो जाएगा इसका, उपराष्ट्रपति के चयन पाँच वर्ष के लिए होता है, नहीं उपराष्ट्रपति का चयन पाँच वर्ष का नहीं होता ना, ये क्या किधर क्या होता है राज्यसभा का होता है, तो छः वर्ष हो जाएगा ना, तो छः देखिए उपराष्ट्रपति का क्या होता है बताइए, यहाँ देखिए, यहाँ पढ़िए, भारत को भारत के उपराष्ट्रपति पाँच साल के लिए चुन, चुना जाता है, उपराष्ट्रपति का पाँच साल के लिए चुना जाता है, ये न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष, मतलब ये गलत है, ठीक है ना, पैंतीस वर्ष सभा, ठीक है, निर्वाचक संसदों को देना, ठीक है, मनोनीत तीनों हिस्सा होते हैं। राज्य विधानमंडल के सदस्य उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, समझ में आया। उपराष्ट्रपति का चयन पाँच वर्ष के लिए होता है, ये गलत बात है। अब यहाँ देखिए भारत के राष्ट्रपति का चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कथन सही नहीं है बोल रहा है, तो राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में सभी शंकाओं और विवादों की जांच और निर्णय सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा किया जा सकता है।
नहीं, ये खाली किससे होगा, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट नहीं, ठीक है, इसलिए ये गलत हो जाता है। तो कौन सा गलत, जस्ट वेट मिनट, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, कौन सा कथन सही नहीं है, तो ये कथन सही नहीं है, क्यों, क्योंकि ये दोनों लिख दिया ना, हाई कोर्ट भी लिख दिया, हाई कोर्ट नहीं होगा। व्यक्तिगत जो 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 निर्णय होता है उस पर आधारित प्रणाली जो होता है वो एक क्या होता है, राष्ट्रपति प्रणाली होता है, समझ में आया। उसके बाद देखिए संघ की कार्यकारी शक्ति जो होता है वो किसमें निहित है, तो संघ की कार्यकारी शक्ति जो है वो आप जस्ट वेट मिनट, संघ की कार्यकारी जो शक्ति होती है वो किसमें निहित होती है जी, संघ की, ओहो जस्ट वेट मिनट, संघ की कार्यकारी आपका डी आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति में निहित होती है। उसके बाद देखिए भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में, भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाने के लिए जो क्या मतलब मान मानदंड होता है, मानदंड क्या है, पात्रता क्या है, के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है बोल रहा है, तो उस लोकसभा सदस्य के उस लोकसभा के सदस्य के रूप में चुना चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, उसे लोकसभा सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य मतलब योग्य होना चाहिए, तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ये मान मतलब ये मानदंड नहीं है, ठीक है। भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाने के लिए, समझ में आया, समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ देखिए भारत के राष्ट्रपति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका कौन सा सही नहीं है पूछ रहा है, तो यही है, ये है सही नहीं है, क्या है बोल रहा है, उनको पास वीटो शक्ति यानी पावर होती है जिनको जिसके द्वारा वो संसद द्वारा प्रति पारित जो धन विधेयक है सहित अन्य विधेयकों को अपने पास रोके रख रख सकते हैं या स्वीकृति देने से मना कर सकते हैं। नहीं देखिए और सबको नहीं ना, समझ में आया धन विधेयक। अब निम्नलिखित में से किसके पास भारत के मुख्य न्यायाधीश में परमा, पर, जो परामर्श होता है ना उसका करके न्यायाधीशों को एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित करने का अधिकार है, तो ये राष्ट्रपति को ही होता है। उसके बाद आप यहाँ देखिए राष्ट्रपति के जो है आप तब जितना भी है भत्ता वगैरह और उनके कार्यालयों से संबंधित अन्य जो व्यय भारत के जो है वो आप संचित निधि से ही दिया जाता है, उसी से मैं आपको देख, देखने को मिलेगा। उसके बाद आप यहाँ देखिए भारत के जो, ठीक है ना, महान्यायवादी जो है उसकी नियुक्ति कौन करता है, तो कोई और नहीं, नियुक्ति प्रेसिडेंट करते हैं। फिर निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुख्यमंत्री के शक्तियों के बारे में सही नहीं है, मुख्यमंत्री की शक्तियों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, तो जब जब वो त्यागपत्र दे देते हैं या उनकी मृत्यु हो जाती है तो इसके मंत्री तो इसका मंत्रिपरिषद को के कामकाज पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो ये बात सही नहीं है। फिर यहाँ देखिए आप निम्नलिखित में से किस भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं किया जा किया जाता है, निम्नलिखित में से किसे भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है, तो सही बात है भारत के सॉलिसिटर जनरल को नहीं किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करता है, तो राष्ट्रपति ही करते हैं। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि प्रत्येक भारत प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, तो ये आपको आर्टिकल 153 में देखने को मिलेगा। फिर यहाँ देखिए भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री की, की नियुक्ति जो होती है वो किसके द्वारा की जाती है, तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। फिर यहाँ देखिए आप किस राज्य को राज्यपालों को किस राज्य के राज्यपालों को क्या होता है भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया गया किया जाता है, ठीक है ना। और यहाँ देखिए निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से कौन भारत के केंद्र शासित जो प्रदेशों का प्रशासन करता है? तो राष्ट्रपति ही करता है। और भारत के संविधान के अनुसार राज्य के कार्यकारी शक्ति जो होता है वो किसमें निहित होती है? तो राज्य का, राज्य के राज्यपाल में निहित होती है। और उपराष्ट्रपति के रूप में चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवार उम्मीद को सुरक्षा जमा, जमा के तौर पर कितनी राशि देना पड़ता है जी? तो वो पंद्रह हज़ार रुपया देना पड़ता है। उसके बाद देखिए सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे संबोधित कर सकता है? सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश, ठीक है, तो किसको दे देगा त्यागपत्र? बताइए, त्यागपत्र ये किसको देगा? हम्म, राष्ट्रपति को देगा ना जी। अब यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन कौन भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति थे? तो भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति बी वी गिरी थे। अगले उपराष्ट्रपति के चुनाव का, अगले उपराष्ट्रपति का चुनाव, ठीक है ना, निर्वाचन उपराष्ट्रपति के पद के अवधि के समाप्ति के कितने भीतर होना चाहिए? तो ये जो होता है साठ दिन के अंदर हो जाना चाहिए रहता है। उसके बाद आप देख लिए छः सतमा देखिए, यहाँ देखिए केंद्र राज्य और अंतर्राज्य सहयोग के बढ़ावा देने के लिए अंतर्राज्य परिषद नियुक्त करने का अधिकार किसे है? तो किसी और नहीं, भारत के राष्ट्रपति को होता है ये चीज़। उसके बाद यहाँ देखिए, यहाँ बोलता है निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन भारत के सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों का जो है ना अंगतुक है, ठीक है ना। तो ये देखिए भारत के राष्ट्रपति हैं जो उसमें है, अंग हैं उसके। और निम्नलिखित में से कौन सा संविधान सभा के अध्यक्ष हैं? तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन से कौन है जी? तो ये आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। उन्नीस सौ उनासी में जो हुआ था, मोरारजी देसाई के बाद किसको भारत के प्रधानमंत्री बना दिया गया था? तो चरण सिंह को बनाया गया था। और निम्नलिखित में से कौन किस कौन जो है कभी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बने हैं? तो गुलजारी लाल नंदा कभी नहीं बने थे। और निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे? तो प्रथम तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। भारत के डाकघर संशोधन जो है विधेयक उन्नीस सौ छियासी के लिए किस भारतीय राष्ट्रपति को पॉकेट विंडो का इस्तेमाल किया गया, कौन है जो पॉकेट विंडो का इस्तेमाल किया? तो ज्ञानी जैन ये हैं, ज्ञानी जैल सिंह। और उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर के आपातकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के राष्ट्रपति उस वक्त कौन थे बताइए? तो फ़खरुद्दीन जो फ़खरुद्दीन अली अहमद जो थे वही थे। निम्न में से किस प्रधानमंत्री का कार्यकाल जो है वो तेरह दिनों का रहा था? तो ये जो थे मात्र तेरह दिन के लिए रहे थे, अटल बिहारी वाजपेयी। उसके बाद भारत में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है उसकी नियुक्ति कौन करता है? तो उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति ही करते हैं। और भारत में राज्य का प्रमुख और सबसे उच्च औपचारिक अधिकारी कौन होता है? तो कोई और नहीं, राष्ट्रपति होता है। उसके बाद देखिए भारत के राष्ट्रपति के, के पास वो ही शक्तियाँ और कार्य हैं, कार्य हैं जो किसके पास है? जो ब्रिटेन के रानी के पास होता है। समझ में आया? उसके बाद देखिए निम्न में से किस देश में, ठीक है ना, राष्ट्रपति प्रणाली के सरकार नहीं पाई जाती है? तो देखिए राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार नहीं पाई जाती है, ठीक है ना, तो ये आपका आंसर डी हो जाएगा, भारत इसमें नहीं पाई जाती है।
उसके बाद आप यहाँ देखिए, भारत के सुरक्षा बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो कोई और नहीं, राष्ट्रपति ही होता है। फिर यहाँ देख सकते हैं आप, निम्न में से कौन सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले भारतीय राष्ट्रपति थे? तो राजेंद्र प्रसाद थे। स्वतंत्र दिवस के लाल किला पर राष्ट्रीय ध्वज कौन फहराता है? तो प्रधानमंत्री फहराता है। बाकी जो है नेक्स्ट बार आपको करवा दिया जाएगा, सौ या डेढ़ सौ और क्वेश्चन होगा तो दस बीस मिनट में उसको भी करके दो घंटा में आपका ये पूरा का पूरा खत्म हो गया। क्या राज्यव्यवस्था Polity का जितना भी क्वेश्चन आपका Ssc cgl, HSL, ठीक है, एमटीएस, ठीक है, जितना भी Ssc का एग्जाम होता है वो सारे में पूछा हुआ अब तक का आपका सवाल को यहाँ पे करवा दिया गया है पूरा फुल्ली राज्यव्यवस्था में जितना भी पैटर्न में जितना भी शिफ्ट में पूछा गया है सारे शिफ्ट का सवाल ला के यहाँ पे करवा दिया गया है, जो कि लगभग पाँच सौ छियासी सवाल है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.